नमस्कार दोस्तों, genius science में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं important point of important points from science and technology class 10th, यानी कि 10वीं के क्लास के science and technology paper number first के एग्जाम ओरिएंटेड, यानी कि एग्जाम में जो कुछ भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ऐसे क्वेश्चंस कौन से कौन से बीट पे पूछे जाते हैं, वो इंपॉर्टेंट बीट के बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए और ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगेगी। और वीडियो देखने में आप इतने कॉन्सेंट्रेट हो जाते हो कि आप वीडियो को लाइक भी करना भूल जाते हैं। तो दोस्तों इसलिए मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा एक कमेंट करके मुझे बता दीजिए। तो दोस्तों चलो देखते हैं जल्दी से हम कि फर्स्ट चैप्टर जो ग्रेविटेशन चैप्टर है, तो ग्रेविटेशन चैप्टर में कौन से कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो इंपॉर्टेंट बीट्स है वो इंपॉर्टेंट बीट्स के बारे में हम जानते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट पॉइंट है gravitation, circular motion, Kepler's laws, Newton's laws of, Newton's universal law of gravitation, uniform circular motion, effect of centripetal force, Earth's gravitation force, Earth's gravitational acceleration. उसके बाद value of G on the surface of earth, यानी कि acceleration due to gravity on the surface of earth, यानी कि समझो ये अर्थ है तो अर्थ के सेंटर में एक कोर रहता है, तो कोर यानी कि समझो एक बॉडी है वो अर्थ के सरफेस पे है तो सरफेस की ग्रेविटी अलग सी रहती है। समझो ये बॉडी हमने ऐसे कुछ हाइट पे उठा दी तो ये हाइट पे इसकी ग्रेविटेशन यहाँ अलग रहती है। अगर ये मिडल में रख देते हैं तो यहाँ भी ग्रेविटेशन अलग रहती है। और अगर समझो हमने ये बॉडी अर्थ के सेंटर में यानी कि अर्थ के कोर में रख दी तो जी की वैल्यू यहाँ भी बदलती है, यानी कि acceleration due to gravity, uh, at different points, okay, gravitational potential earth energy and then escape velocity, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें से। तो दोस्तों मैंने इसके ऊपर एक बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, Kepler's laws of three, Kepler's laws of planetary motion, ये थ्री लॉज मैंने बहुत अच्छी तरह से समझाए। ये भी वीडियो आप देखना ना भूले, अपने चैनल पे है, अपने प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में जाके ये वीडियो आप देख सकते हैं। ये पॉइंट आपको कंपलसरी करना पड़ेगा, ये भी पॉइंट आपको करना पड़ेगा, इसके ऊपर प्रॉब्लम्स पूछे जाते हैं बहुत बार। उसके बाद यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, यानी कि ये ट्वेल्थ क्लास में जो अभी अभी जो बच्चे एग्जाम देने वाले उन बच्चे के लिए इसके बारे में इस पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और पूछे जाएंगे।
अर्थ ग्रेविटेशन फोर्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो दोस्तों इसमें से आप समझो एक दो तीन पॉइंट आप इसमें से उम्मीद कर सकते हैं, बाकी के पॉइंट आपको करना पड़ेगा। उसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर देखते हैं periodic classification of elements. Periodic classification of elements, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है दोस्तों। ये यानी कि 11th और 12th में अगर आपको अच्छी तरह से स्कोर करना है, नीट जी के लिए अच्छी तरह से प्रिपरेशन करना है, तो आपको ये चैप्टर केमिस्ट्री के लिए बहुत यानी कि दिल लगा के कंसंट्रेशन देके आपको करना पड़ेगा। और इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो कैसे पूछे जाते हैं देखो, डोबेराइनर ट्रायड्स है, ये ट्रायड्स मराठी में इसे हम त्रिक कहते हैं। इसके बाद न्यूलैंड्स लॉज ऑफ ऑक्टेव्स, यानी कि जो म्यूजिक का जो ऑक्टेव्स है सारे ग म प द नि सा, उसी हिसाब से ये, अ, पीरियोडिक टेबल में भी ऐसे, अ, एलिमेंट की अरेंजमेंट की वाली है। उसके बाद properties of Mendeleev's periodic table, Mendeleev का जो फर्स्ट अटेम्प्ट है, एक ऐसा साइंटिस्ट होके गया, ये रशियन साइंटिस्ट होके गए, इन्होंने इनिशियल यानी कि स्टार्ट किया पीरियोडिक क्लासिफिकेशन करने का, एक स्टार्टिंग किया। इसके बाद, अ, इनके जो कुछ भी पॉइंट दिए इनके ऊपर ही जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल अभी जो अब हम पढ़ते हैं वो इसके ऊपर बेस्ड है। उसके बाद drawbacks of Mendeleev's periodic table, ये भी आपको करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों ये properties of Mendeleev's periodic table and drawback, ये दोनों का डिफरेंस डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट करके आप, अ, इसका प्रिपरेशन करो। इसके बाद मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो भी मैं, जो कि मैंने अभी आपको बताया, जिसे हम लॉन्ग फॉर्म कहते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ पीरियोडिक टेबल, जो कुछ भी अपना स्ट्रक्चर है पीरियोडिक टेबल का, ये भी आप अच्छी तरह से एक पीरियोडिक टेबल ड्रॉ करो और ड्रॉ करके जहां आप स्टडी करते हैं उस जगह आपके टेबल के सामने इसे आप पेस्ट कर दीजिए। ये मेन फ्रेम है और इसके बॉटम को एक दूसरा फ्रेम है अभी यहां दिखा रहा हूं। तो ऐसे जो टोटल 18 जो आपको ग्रुप्स में दिए हैं पीरियोडिक टेबल, ये 18 ग्रुप्स का आप, अ, थोड़ा सा अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। और दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक 118 एलिमेंट्स है, 118 एलिमेंट हम एक सॉन्ग जैसा इसका हम, अ, पाठ कर सकते हैं, हमें इसे, हम इसे याद कर सकते हैं। तो दोस्तों ये 118 एलिमेंट आपको अच्छी तरह से याद रखना पड़ेगा। इसके बाद स्ट्रक्चर ऑफ पीरियोडिक टेबल है, ये भी आपको अच्छी तरह से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। इसके बाद पीरियड्स एंड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये बहुत इजी इजी पॉइंट है दोस्तों। Rows and electronic configuration, rows बोले तो ये फर्स्ट रो है, second row, third row, fourth row, fifth row वगैरह। ये जैसा जैसा रो बढ़ता जाता है वैसा वैसा इलेक्ट्रॉन अपना एटम का न्यूक्लियस के बाहर के साइड में जो कुछ भी सेल बढ़ती जाती है तो वो सेल अपने, अ, रोज के हिसाब से बढ़ती है, पीरियड के हिसाब से बढ़ती है। उसके बाद rows of electro, rows and electronic configuration, periodic, periodic trends in modern periodic table, ये एक बहुत, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आपको करना पड़ेगा।
ये जो ट्रेंड मैंने दिखाई, ये ट्रेंड वैलेंसी का ट्रेंड अलग रहता है, एटॉमिक साइज का है, properties of metals, non metals और gradation in halogen family. Halogen family बोले तो सेवन, जो 70 नंबर का जो अपना जो, अ, वर्टिकल ग्रुप है, ये वर्टिकल ग्रुप में इसकी जगह है। उसके बाद जो 18 ग्रुप है, 18 नंबर का ग्रुप, ये नोबेल गैस यानी कि इसे हम जीरो ग्रुप एलिमेंट भी कहते हैं। ये सबका आपको अच्छी तरह से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। इसमें से कौन से भी आप तीन एक दो तीन पॉइंट आप इसे ओमिट कर सकते हैं। दो तीन पॉइंट, मैं तीन चार नहीं बोल सकता यहाँ, दो तीन पॉइंट। अगर मैं तीन चार बोलूं तो आप तीन चार छोड़ देंगे और ये तीन चार भी आगे यानी कि 11th और 12th को बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसमें से आप दो तीन पॉइंट ओमिट कर सकते हैं। इसके बाद है थर्ड नंबर का chapter chemical reactions, chemical reaction equations. दोस्तों केमिकल रिएक्शन इक्वेशंस बोले तो जो कुछ भी हम केमिकल रिएक्शंस बनाते हैं, जो कुछ भी केमिकल रिएक्शंस बनती है, होती है, वो कैसे बनती है, कैसे रिएक्शंस हमें, अम, याद करनी पड़ती है, केमिकल रिएक्शंस कैसे कैसे हो जाती है, इसके बारे में हमें इस चैप्टर में डिटेल से दिए वाला है। तो टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस, ये टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस आप एट्थ क्लास से पढ़ते हैं दोस्तों, एट्थ से लेके अभी तक आप इसको कर रहे हैं। लेकिन, अ, आपको लगता है कि मैं 10th क्लास में ही पढ़ रहा हूँ, ऐसा लगा होगा आपको कि 9th क्लास में पढ़ रहा हूँ, तो ऐसा नहीं दोस्तों, आप 8th क्लास से इसे अब आप स्टडी कर रहे हैं, लेकिन आप उतना कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन देके उसका उतना याद करके आपने स्टडी नहीं किया, इसके वास्ते ये थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है यहाँ। तो दोस्तों इसे डरना नहीं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, उसके बाद डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन है। ये पूरे रिएक्शन आप अच्छी तरह से करेंगे तो आपको बहुत सा बेनिफिट होगा। उसमें से अगर इंपॉर्टेंट बोले तो डबल डिस्प्लेसमेंट, ये दुहेरी विस्थापन म्हणतात त्याला मराठीमध्ये, तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और ऑक्सीडेशन रिडक्शन ये भी आपको करना पड़ेगा। डिकम्पोजिशन रिएक्शन नहीं करे तो भी चलेगी, लेकिन कॉम्बिनेशन रिएक्शन आपको करनी पड़ेगी, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपको करनी पड़ेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बोले तो endothermic reaction and exothermic reaction process and reaction, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको करना पड़ेगा, एंडोथर्मिक एंड एक्सोथर्मिक रिएक्शन। इसके बाद हम देखते हैं रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन। दोस्तों rate of chemical reaction exam के लिए, अ, इसके ऊपर एक पॉइंट भी पूछे जाते हैं अक्सर, लेकिन अगर आपको ये नहीं जमता है तो ठीक है, लेकिन ये अच्छा थोड़ा सा कॉन्सेंट्रे-, कॉन्सेंट्रेशन देके एक शांत दिमाग से, कूल माइंड से अगर आप इसको अच्छी तरह से रीडिंग करेंगे तो ये पॉइंट आपका हो जाएगा, बहुत इजी है। इसके बाद factors affecting the rate of reaction, chemical reaction, ये भी आपको करना पड़ेगा। फैक्टर्स यानी कि अभी अभी मैंने आपको फैक्टर्स बताए।
केमिकल इक्वेशंस है, balancing a chemical equation, steps in balancing a chemical equation, corrosion and rancidity. Okay, तो करोजन और रैंसिडिटी ये डेली लाइफ में आपको इस्तेमाल होते हैं, डेली लाइफ में आते हैं। तो डेली करोजन के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, ये रैंसिडिटी के ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। लेकिन दोस्तों ये factors affecting rate of chemical reaction, exothermic endothermic reaction, ये आपको करने ही है, आप इसे ओमिट मत करना। दोस्तों वीडियो अब आपको अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक he मुझे बहुत बहुत एनर्जी देता है। दोस्तों आपका एक कमेंट भी बहुत सी एनर्जी देता है और आगे आगे वीडियो बनाने का मन करता है। तो दोस्तों फोर्थ नंबर का चैप्टर अभी हम देखते हैं। मैं अक्सर बहुत सारे टीचर्स बच्चों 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 बोलते हैं, बच्चों ऐसा प्रोनाउंसिएशन करते हैं, तो मैं आपको दोस्त समझता हूँ। जो स्टूडेंट्स है ये सब स्टूडेंट्स को मैं दोस्त समझता हूँ, मेरे भाई समझता हूँ, मैं स्टूडेंट नहीं समझता। क्योंकि स्टूडेंट बोले तो अगर मैं आपको स्टूडेंट बोलूँगा तो आप थोड़ा सा मेरे में और आप में डिस्टेंस रखेंगे। तो दोस्तों मैं आपका भाई हूँ, मैं आपका दोस्त हूँ, तो इसीलिए दोस्त के नज़रिए से, दोस्त के हिसाब से मेरे साथ बिहेव करते रहिए। तो effect of electric current, okay, तो इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट में हम देखते हैं heating effect of electric current. दोस्तों हीटिंग इफेक्ट ये भी आपको करना पड़ेगा, तो उतना तो नहीं है, लेकिन magnetic effect of electric current ये आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि इसके ऊपर ही अभी जो चल रहा है, जो मॉडर्न एज को जो मशीन्स घूम रही है, जो कुछ भी हो रहा है, तो ये इफेक्ट के ऊपर ही ज़्यादा हो रहा है। तो इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। राइट हैंड थंब रूल, ये आप सिंपल सा है, राइट हैंड थंब रूल, ये भी प्रिपरेशन कर सकते हैं इसका। Magnetic field due to current in solenoid, इसका जो डायग्राम है, डायग्राम के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल, ये जो दोनों है, right hand rule and left hand rule, ये दोनों थोड़ा सा कंपैरिजन भी कीजिए आप। अगर दोनों का कंपैरिजन करके आप इसका स्टडी करेंगे तो आपको बहुत बहुत ईजी जाएगा। इसके बाद है इलेक्ट्रिक मोटार, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिक मोटार और इलेक्ट्रिक जनरेटर, ये दोनों का कंपैरिजन करके आपको स्टडी करना पड़ेगा। Electric motor and electric generator, okay. इसके बाद है दोस्तों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, इसका self induction, mutual induction, coil coil experiment, coil magnet coil experiment, ये बहुत बहुत अच्छी तरह से मैंने ये चैप्टर के वीडियोस बनाए हैं, अपने चैनल पे रेडी है। तो थोड़ा सा एक आप प्लेलिस्ट में जाके, अपने चैनल में जाके, चैनल पे प्लेलिस्ट में जाके अगर आप ये वीडियो आप सर्च करेंगे तो ये बहुत बहुत अच्छी तरह से वीडियो बना वाला है मैंने, ये आप वीडियो देखें, ये पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल अभी मैंने बताया, अल्टरनेटिंग करंट, एसी करंट और डीसी करंट, ये दोनों का आपको डिफरेंस करना पड़ेगा। डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट आप क्रिएट कीजिए, एसी एंड डीसी। इसका एक वीडियो मैं बना के अपलोड करने वाला हूं जल्दी।
डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट का। उसके बाद दोस्तों देखते हैं हम आगे का जो चैप्टर है, फिफ्थ चैप्टर है हीट। हीट के बारे में क्या क्या है देखो, तो हीट भी बहुत अच्छा है, लैटेंट हीट है, अनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर है दोस्तों। ये, अ, अनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर, ये आपको अच्छी तरह से इसका प्रिपरेशन कीजिए, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको इलेवन ट्वेल्थ में भी और नीट जी और दूसरे भी एग्जाम, जो कुछ भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आप प्रिपरेशन करेंगे, उसके बाद जो कुछ भी एमपीएससी होगी, यूपीएससी होगी, अपने अपने जो कुछ भी स्टेट की जो पब्लिकेशन सर्विस होगी, पब-, पब्लिक सर्विस कमीशन होगी, उसमें ये क्वेश्चंस इसके ऊपर पूछे जाते हैं। उसके बाद ड्यू पॉइंट है, ह्यूमिडिटी है, ह्यूमिडिटी के ऊपर भी आपको अच्छी तरह से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। ड्यू पॉइंट है दोस्तों, ये चैप्टर आपके डेली लाइफ में बहुत बार, अ, अ, बेनिफिट, यानी कि बहुत बार उपयोग में आने वाला है। तो ड्यू पॉइंट है, ह्यूमिडिटी है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है, ये भी आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। अगर इसमें से कुछ नहीं जमता है तो एक आध पॉइंट आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट दोस्तों, ये जो लाइट के जो दो चैप्टर है, दो चैप्टर बहुत बहुत मायने रखते हैं आपको, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, इसका भी वीडियो मैंने बहुत अच्छी तरह से बनाया है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का भी मैंने दिया है, ये भी आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। डिस्पर्शन ऑफ लाइट किसके ऊपर मैं, अ, वीडियो नहीं बनाया, बनाने वाला हूं। Partial and total internal reflection, इसके ऊपर भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। Partial and total internal reflection, ये थोड़ा सा, अ, स्पेशली ये पॉइंट को आप देख लीजिए। डिस्पर्शन जो है, डिस्पर्शन का भी आपको अच्छी तरह से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। और ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं किया तो चलेगा, लेकिन इसके ऊपर अक्सर प्रॉब्लम पूछा जाता है, एग्जाम्पल दिए जाते हैं, एग्जाम्पल कैलकुलेशन करने के लिए। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का हो, एयर का हो, वाटर का हो, अल्कोहल का हो, केरोसिन का हो, किसी भी एक मीडियम का और वेलोसिटी दी जाती है और उसकी मदद से आप जो सेकंड मीडियम है वो सेकंड मीडियम का आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटरमाइन करने के लिए कहा जाता है। इसके बाद सेवेंथ नंबर का चैप्टर है लेंसेस, यानी कि मराठी में इसे हम भिंगे कहते हैं, भिंगे आणि त्याचे उपयोग, म्हणजे लेंसेस एंड दियर यूजेस दोस्तों। तो लेंसेस एंड दियर यूजेस में क्या क्या दिया देखो, ये जो छोटे छोटे डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन से आपको रेक्टिफिकेशन करने की जरूरत नहीं है। अगर एक डायग्राम देखेंगे और डायग्राम एक जो डेफिनेशन, डेफिनेशन पढ़ लीजिए और बाजू में जो कुछ भी एग्जाम डायग्राम दिया है वो जो कुछ भी सेंटेंस है, सेंटेंस में जो दिया है वो आप ये, अ, डायग्राम में देख लीजिए और डायग्राम में उसे वेरीफाई कीजिए, आपको बहुत जल्दी से इसका, अ, मेमोराइज हो जाएगा, आपके मेमोरी में जाएगा। अ, centre of curvature, principal axis है, उसके बाद ऑप्टिकल सेंटर है, प्रिंसिपल फोकस है, फोकल लेंथ है, उसके बाद साइन कन्वेंशंस है एंड लेंस पर। ये छोटे-छोटे बीट है दोस्तों, ये बहुत बहुत छोटे-छोटे बीट है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी कि आगे चल के जो कुछ भी नीट जी के लिए प्रिपरेशन करेंगे, आगे जो कुछ भी एग्जाम आप देने वाले हैं, ये एग्जाम में इस इनके बारे में बहुत बार पूछा जाता है। मैग्निफिकेशन है, ओके, उसके बाद पावर ऑफ अ लेंस, उसके बाद कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेस है, उसके बाद human eye and working of its lens, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसकी फिगर भी आपको, अ, अच्छी तरह से प्रिपेयर करनी पड़ेगी। एक फिगर के बारे में पेपर नंबर फर्स्ट और पेपर नंबर सेकंड में फिगर के बारे में भी मैं आपको, अ, बताने वाला हूँ कि कौन से कौन से इंपॉर्टेंट फिगर्स है, उसका भी एक स्पेशली वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों human eyes and working of its lens, human eye के बारे में आपको विस्तार से जानना पड़ेगा, अ, उसके डायग्राम भी आपको याद करनी पड़ेगी, डायग्राम भी आप उसकी अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। Defects of vision and their corrections, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नियर साइटेडनेस, मायोपिया उसे कहा जाता है। उसके बाद फार साइटेडनेस, उसके बाद उसे हम हाइपरमेट्रोपिया भी कहते हैं। त्यानंतर उसके बाद प्रेसबायोपिया भी कहते हैं। यूजेस ऑफ कॉन्केव लेंसेज है, यूजेस ऑफ कॉन्वेक्स लेंसेज है। उसके बाद ये जो है simple microscope and compound microscope, ये दोनों का भी आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। तो ये जो डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट है, एक इसका प्रिपरेशन करते वक्त आपको थोड़ा सा, अ, इजी मैं बताता हूं। तो far sightedness and near sightedness का डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट बनाओ, इसका डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट्स यानी कि, अ, वो क्योर करने के लिए क्या करना पड़ता है, उसका कौन सा लेंस इस्तेमाल किया जाता है, वो कहाँ से दिखता है, कहाँ इमेज तैयार होती है, दोनों में ऐसे एक पांच, पा-, पांच पॉइंट का आप डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट इसका बना दीजिए, तो आपको अच्छी तरह से प्रिपरेशन हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं दोस्तों आगे का पॉइंट है। देखो जो नेक्स्ट पॉइंट जो है उसका नेक्स्ट चैप्टर अपना मेटलर्जी, ये भी बहुत अच्छा है। इसके ऊपर मैंने बहुत, अ, एक 50% चैप्टर के वीडियोस मैंने बनाए हैं, ये वीडियोस आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Okay, chemical properties of metals, reactions of metals, okay, chemical properties of metals बोल रहे मेटल, तो इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज भी आपको याद करनी पड़ेगी, केमिकल रिएक्शंस ऑफ मेटल्स भी आपको अच्छी तरह से इसका प्रिपरेशन करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों reactions of metals with oxygen, उसके बाद reactions of metals with water, ये रिएक्शन स्पेशली दिया है, रिएक्शंस, ये रिएक्शंस में reactions of metals with dilute acid, reactions of metals with nitric acid, reactions of metals with salt of other metals, reactivity series of metals, ये रिएक्टिविटी सीरीज भी मैंने आपको दी है। उसके बाद हम देखते हैं, अ, chemical properties of non metals, ionic compound and their properties, ये आपको स्पेशली प्रिपरेशन करना पड़ेगा, ionic compounds, okay, and their properties. इसके बाद है देखो, अ, बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ मेटलर्जी, एक सेपरेट पॉइंट इसमें से क्लियर हो सकता है, ये सेपरेट पॉइंट क्रिएट हो सकता है। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर्स, ये भी आपको करना पड़ेगा। सेपरेशन बेस्ड ऑन ग्रेविटेशन, ये जो है gravitation, Wilfley table method, hydraulic separation method, इनका एक डिस्टिंग्विशिंग करो, एक टेबल बनाओ आप, ऐसा एक टेबल बनाओ, यहाँ एक लिख दो, यहाँ एक लिख दो, यहाँ लिख दो, और ये पढ़ के यहाँ कैसा हो रहा है ये देखो, ये पढ़ के ये कैसा हो रहा और ये कैसा हो रहा है, जो प्रोसेस है ये प्रोसेस आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर सकते हैं।
इसके बाद है फ्रोथ फ्लोटेशन, उसके बाद मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड, ये भी है। Froth flotation method, extraction of aluminium, ये सेपरेट बीट है आगे का। तो ये जो मेथड्स दिए मैंने, ये मेथड्स आपको, अ, डिस्टिंग्विशिंग करके, सेपरेशन करके आप एक एक, एक, एक साथ सब पॉइंट एक साथ आप प्रिपरेशन, एक बड़ा सा पेज लीजिए और बड़े से पेज पे ये थोड़े से ऐसे कंपार्टमेंट करके इनको लिख दीजिए और लिखने के बाद इनका एक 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 पॉइंट करके आप अगर ऐसा प्रिपरेशन करेंगे तो बहुत अच्छी तरह से आपका इसका प्रिपरेशन हो जाएगा। एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम में हम देखते हैं, यानी कि एक ये जो मेथड्स है, ये मेथड्स अभी तक हमने यहाँ देखे हैं। तो लेकिन एक एलिमेंट है एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का सेपरेशन, एक मेटल का सेपरेशन एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के हिसाब से दिया गया है। तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर्स, यानी कि एल्यूमिनियम के जो कुछ भी ओर रहेंगे उसका कॉन्सेंट्रेशन कैसा कैसा किया जाता है, ये जो मेथड है ऊपर जो दिए ना, ये मेथड, ये मेथड का इस्तेमाल करके इसका कॉन्सेंट्रेशन कैसे किया जाता है, ये, ये बीट में हम पढ़ते हैं। उसके बाद electrolytic reduction of alumina, alumina का इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करके हम बना सकते हैं। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो अभी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रिवेंशन ऑफ करोजन, यानी कि करोजन होने का जो होता है उसका प्रिवेंशन कैसे कैसे किया जाता है। तो फर्स्टली आपको करोजन बोले तो क्या, करोजन का मतलब क्या है, करोजन कैसे होता है, उसका डेफिनेशन आपको लर्न करना पड़ेगा। लेकिन एलेवेंथ की जो, अ, सॉरी, ट्वेल्थ की जो केमिस्ट्री है, ट्वेल्थ की केमिस्ट्री, तो ट्वेल्थ की केमिस्ट्री में ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में ये जो करोजन है, करोजन के बारे में बहुत बहुत डिटेल एग्जांपल दिए वाला है वहां। उसके बाद जो प्रोसेस है, अ, प्रिवेंशन के, वो है गैल्वेनाइजिंग है, टैनिंग है, एनोडाइजिंग है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग है और अलग है। ये जो आपको एक दो तीन चार और एक पाँच दे, पाँच में से आप कौन से भी तीन या चार का बहुत, अ, अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। और, अ, ज़्यादा से ज़्यादा बोले तो गैल्वेनाइजिंग, एनोडाइजिंग, ये दोनों के ऊपर ही क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद इलेक्ट्रोप्लेटिंग और अलॉइंग, अलॉइंग इलेक्ट्रोप्लेटिंग नहीं किया तो चलेगा, अलॉइंग आपको करना पड़ेगा। ओके, टैनिंग, अ, वो भी, अ, टिनिंग भी नहीं किया तो भी चलेगा। ओके, उसके बाद दोस्तों देखते हैं हम नाइन्थ नंबर का चैप्टर। दोस्तों ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जो बच्चे अभी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए तो ये तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन आगे जो सेकंड पेपर का आप प्रिपरेशन करेंगे, सेकंड पेपर एलेवेंथ और ट्वेल्थ में, ये बेसिक चैप्टर है दोस्तों, ये बेसिक चैप्टर है। ये बेसिक चैप्टर होने की वजह से आपको इसका डिटेल से प्रिस्ता, अ, प्रिपरेशन करना पड़ेगा। अगर नहीं भी होता है तो दो, तो चलो डर, डरने की कुछ बात नहीं है, डरने की कुछ जरूरत नहीं है। तो हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड, दोनों का डेफिनेशन आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए।
उसके बाद फंक्शनल ग्रुप मैंने एक वीडियो इसके ऊपर बनाया है, ये वीडियो भी आप टोटल डिटेल्स में वीडियो देख लीजिए। जो फंक्शनल ग्रुप मैंने तकरीबन एक 16-17 फंक्शनल ग्रुप मैंने यहाँ दिया है। ओके, उसके बाद होमोलोगस सीरीज कहा जाता है। होमोलोगस सीरीज के बारे में मैंने आपको बताया, अल्केन है, अल्काइन है, अल्कीन्स है। ओके, इनका जो होमोलोगस सीरीज है यानी कि इनकी जो फैमिली है, फैमिली की एक सीरीज है, सीरीज मैंने आपको अच्छी तरह से बताया। उसके बाद है आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर सिस्टम, यानी कि आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर इसका 1 टू 3 स्टेप्स, यानी कि एक, अ, 10th तक आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर तो थोड़े से नॉर्मल स्टेप्स दिए गए हैं बच्चों दोस्तों। तो ये 11th और 12th में बहुत विस्तार से और बहुत डिटेल में है। इसके ऊपर मैं 8 जो स्टेप्स है, 8 स्टेप का एक वीडियो में बनाने जा रहा हूँ, वो जल्दी ही बनाऊंगा, आपके सेवा पे मैं उस, उन, उसको हाजिर करूंगा। तो दोस्तों इसके बाद chemical properties of carbon compounds, carbon compound की केमिकल प्रॉपर्टीज है, उसमें कौन से कौन से कंबशन है, ऑक्सीडेशन है, एडिशन रिएक्शन है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। कंबशन अक्सर पूछी जाती है, ऑक्सीडेशन और एडिशन रिएक्शन और सब्स्टिट्यूशन। तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जो है, ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आपको, अ, 12th में बहुत बार, अ, पूछी जाती है, हैलोजन डेरिवेटिव ऑफ अल्केन में है। उसके बाद इंपॉर्टेंट कार्बन कंपाउंड्स कौन से कौन से है, ये हमने अभी, अ, अ, कार्बन कंपाउंड के बारे में हम, हमने पढ़, देखा। लेकिन जो कार्बन कंपाउंड है उसमें से भी इंपॉर्टेंट कौन से है, तो इथेनॉल और इथेनॉइक एसिड, जो कि आपके डेली इस्तेमाल में आते हैं, डेली यूजेस में आते हैं। तो इथेनॉल बोले तो जो कुछ भी ड्रिंकिंग पर्पज के लिए जो अल्कोहल इस्तेमाल किया जाता है इसे हम इथेनॉल कहते हैं, और ये इथेनॉल का इस्तेमाल करके हम इथेनॉइक एसिड बनाते हैं। ये एसिड फैमिली, फैमिली में आता है, इथेनॉल है। ये बहुत बहुत अभी इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसका भी इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अ, जो कुछ भी खाने के जो कुछ मटेरियल है उसमें प्रिजर्वेशन के लिए भी थोड़ा सा चेंजेस करके इसका इस्तेमाल किया जाता है। Chemical properties of ethanol, ethanol की है एक सिंपल से रिएक्शंस है दोस्तों, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ। Reaction with sodium, dehydration reaction है, डिहाइड्रेशन है, chemical properties of ethanoic acid है, यानी कि इसके भी केमिकल रिएक्शंस आपको करना पड़ेंगे। Reaction with base and second one reaction दिया, दी गई है एस्टरिफिकेशन रिएक्शन। एस्टरिफिकेशन, एस्टर तैयार करने के लिए एस्टरिफिकेशन रिएक्शन भी यहाँ दी गई है, इसका भी आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर सकते हैं। जो लास्ट का चैप्टर है दोस्तों, इसके ऊपर भी मैंने, अ, वीडियो बनाना चालू है, अभी बना रहा हूँ। लास्ट जो अभी देख रहे हैं उनके लिए भी मैं रेडी कर रहा हूँ, लेकिन आगे जो, अ, एक साल में दो साल में आगे जो कुछ भी स्टूडेंट्स ये वीडियो देखने वाले उनके लिए तो ये मटेरियल पूरा रेडी हो ही जाएगा। ओके, तो need and importance of space mission, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाया है, आप जरूर देख लीजिए।
आर्टिफिशियल सैटेलाइट किसे कहा जाता है, आर्टिफिशियल नेचुरल सैटेलाइट किसे कहा जाता है और नेचुरल सैटेलाइट कैसा घूमता है, कैसा फिरता है अर्थ के अराउंड में, ये भी मैंने इसके ऊपर भी डिटेल्स में बता दिया है। उसके बाद orbits of artificial satellite, orbit जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स है जो अर्थ के सराउंडिंग में घूमते हैं, जो रोटेशन करते हैं, रिवोल्यूशन करते हैं, तो रिवोल्यूशन करने का उनका जो कुछ भी ऑर्बिट रहता है वो एक फिक्स ऑर्बिट नहीं रहता। एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट की एक ऑर्बिट ऐसी फिक्स रहती है, यानी कि वो जो अपना इक्वेटर है, इक्वेटर को वो पैरेलल रहता है। लेकिन समझो एक देश यहाँ है और ये सैटेलाइट इक्वेटर पे ऐसा नहीं रहता दोस्तों। ये जो सैटेलाइट है ये अपने अपने देश के ऊपर ही आकाश में रखा जाता है और वहां से ये ऐसा ही घूमता है, ऐसा ही वो अर्थ के अराउंड में घूमता है। ये रहा है एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट के बारे में। दूसरे भी ऐसे ऑर्बिट है जो ऐसे, ऐसे भी घूमते हैं, उसके बाद ये 45 डिग्री में भी घूमते हैं, ऐसा इंक्लिनेशन इंक्लाइन ऑर्बिट भी है। बहुत सारे ऑर्बिट है। जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट का जो ऑर्बिट रहता है उसे हम क्लास ऑर्बिट भी कहा जाता है। तो दोस्तों सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स किसे कहते हैं, एस एल वी बोलते हैं, P S L V, P S L V, P P polar satellite launching vehicle कहते हैं इसे। तो पी एस एल वी के बारे में भी हम, मैं विस्तार से बताने वाला हूँ, इसके स्पेशल वीडियोस बना रहा हूँ। तो मून मिशंस, जो कि मून के बारे में मिशंस दिए है, मार्स मिशंस, अभी चांद्रयान टू, चांद्रयान फर्स्ट हमने लॉन्च किया, उसके बाद मार्स के ऊपर भी मैंने, हमने, सॉरी <laughs> मैंने नहीं, हमने, मैंने बोले तो मेरा देश है, मैंने ही काम किया, ऐसा समझो। हर आदमी अगर ऐसा सोचेंगे तो देश के बारे में प्यार बढ़ेगा। ओके, तो मार्स मिशन, मार्स के ऊपर भी हमने सबसे सस्ता मिशन करके हमने सक्सेसफुल किया है। तो दुनिया में ये मिशन की वजह से दुनिया में बहुत इज्जत बढ़ गई है इंडिया की। Missions to the other planets, other planet की जो मिशंस है, यानी कि अर्थ जो कि सोलर सिस्टम है, सोलर सिस्टम में आपने जो कुछ भी my very educated mother joyfully showed us 9 planet, यानी कि 9 के बजाय हम 8 प्लानेट पढ़ते हैं। और अगर आप मराठी में देखेंगे बू शू प्रू म गु शे यूने, ऐसा मैंने एक सेंटेंस बनाया है। तो बू बोले तो बुध है, बू शू, शू बोले तो शुक्र है, बू शू प्रू, प्रू बोले तो पृथ्वी है। ओके, बू शू प्रू म गु श यू ने, देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 ये प्लानेट्स है दोस्तों। तो ये, अ, सेंटर में सन है, ऐसा सन। तो सन के बाद फर्स्ट आता है बुध, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, शू, अ, ऐसा एट्थ करके ऐसा सीक्वेंसली है दोस्तों। तो आपने अभी तक ये, अ, जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको पूरे चैप्टर में टेंथ जो अपने चैप्टर है, टेंथ चैप्टर में डिटेल्स में आपको मैंने जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बीट्स है मैंने आपको अच्छी तरह से बताने की कोशिश की है। तो दोस्तों ऐसा मत समझना कि जो मैंने अभी जो पॉइंट दिए टेंथ चैप्टर के, आप इनमें से टेन परसेंट जो कुछ भी पॉइंट है आप इसमें से ओमिट कर सकते हैं।
इसमें अगर किताब निकाल के आप देखेंगे तो किताब में बहुत सारे छोटे-छोटे भी पॉइंट्स हैं और बच्चे छोटे-छोटे पॉइंट भी, अ, रेक्टिफिकेशन करते हैं। तो ग्राउंड लेवल का जो स्टूडेंट रहता है, स्टूडेंट के लिए ये बहुत बहुत हेल्पफुल रहेगा। और जो कुछ भी होशियार स्टूडेंट है, जो कुछ भी ब्रिलियंट स्टूडेंट है, जो कुछ भी आउट ऑफ मार्क्स लेते हैं, उनके लिए भी ये बेनिफिशियल रहेगा। अगर वो बच्चे 100% ये जो पॉइंट क्लियर करेंगे तो दोस्तों इनमें से तकरीबन 90% के आगे आ ही जाएंगे। और जो आउट ऑफ प्रिपरेशन करने वाले बच्चों को भी, बच्चों को तो each and every point easy होता है, उसे हम इंपॉर्टेंट वो कहते नहीं है, वो उनको each and every point important रहता है। तो दोस्तों एक ये जो चैप्टर है, यानी कि ये जो सेकंड, अ, फर्स्ट पेपर है, फर्स्ट पेपर के ऊपर बहुत सारे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। यानी कि अगर गैल्वेनाइजिंग का है, समझो मैंने यहाँ एक आया तो करोजन है, आपके घर में एक समझो एक आयरन की सलाई है, तो आयरन का कुछ पॉट है, अ, कुछ बर्तन है, तो उनका अगर रस्टिंग नहीं होने के लिए, अगर उसका करोशन ना हो इसलिए आप क्या करेंगे, ऐसा आपको पूछा जाता है। तो ये गैल्वेनाइजिंग, टाइनिंग, एनोडाइजिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, अलॉइंग, ऐसे कुछ तो भी आप एक्सपेरिमेंट दे सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा मैंने ये पूरा, अ, पेपर नंबर फर्स्ट का मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट देने की कोशिश की है। तो दोस्तों ये आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होता तो इधर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूले। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए हम यहाँ ठहरते हैं, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट सेकंड पेपर के वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय। लेकिन इसे शेयर करना ना भूले दोस्तों, आपने दोस्तों तो सगे सगे संबंधियों तक ये चैनल की लिंक, आप वीडियो के लिंक, चैनल की लिंक जरूर से जरूर पहुंचा दीजिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।